प्रेंस मेरा आज रेसिपी ए रमजम का एस्पेशाल अलू बाजी आलू बाजी होर कोई बनाता है लेकिन मैं तो रालाग इस्टेल के बनाऊंगी तो चली रेसिपी शुरू करते तो मैंने देखिए अलू गळ करके ले लिया पहले तो हम चुर्ण कर लेते पहले अध मेरा सा ख्रापफे मैं हाट से कर्णा कि अच्छी तरसे चुडशुर करना है है तो देखे implicit मैं अच्छी तरसे चुडशुर कर लिया तो समी क्यायक कासा यह मैं देए जाउंगे अब को बोलते जाउंगे तो मैं इसमीन के पहले नमक और दूंगी में थोरी सी हल्दी पाउडर और दूंगी में प्यास का पाउडर मेरे घर के प्यास पाउडर और दूंगी में लसुन का पाउडर अभी दूंगी में टमेटो का पाउडर मेरे पाउडर जितने मेरे घर के हैं बाहर कने में गरपे बनाईू और दूंगी में चाट मसाला आमसु पाउडर ब्यब देशकते हूँ और दूंगी में बुना हुआ जीरा मैंने कुट के लिए पाउडर नहीं बनाया दिखिए whose मैं दिओंगी चिलि फिलकस है ऊचलाव देखिए मिन छोटाः लिए राज़का आटा कि वे दियोंगी कि राज़का आट नहीं कि फीर शकाव। अगर कम ज़्यादा लागेगा तो अच्छी तरह सम्मिक्स कर लेते हैं अगर पानी के जोरूत होए तो हम बाद में देखते अच्छी तरह से इसको मिलना पड़ेगा भी तो देखे लगते बहुत सुपका है क्योंकि ऐसा गुल गुल भी बनाने के ना इभी कित तरस नहीं हो रहे तो मैं थोरी सी पानी आट करूंगी थोरी तरी करके अगर ज्यादा पतल होई जाए गभी मसीबत होई जाए जाए मैं इससे मिक्स कर देंगी जैसे हाथ गिल्ला करके मैं देरूं थोरी सी पानी और भी थोड़ी सी दे देतूं इससे मिक्स कर देतूं तो देखे मैं मिक्स कर दिया अभी हम राउन रान में बाना लेते जैसे आपका मोर जब से देर सकते हो देखे मैं हाथ में तुरब पहले तेल लगा दिये अगे हम चोटा चोटा लेंगे ऐसे ऐसे करके फिर हाथ से हम ऐसे ऐसे कल लगते है चोटा बारा रान में लंबा में जैसे आप पिच्छे आप कर सकते हो कर यह करते जाएंगे खरी में देते जाएंगे सबस्काइब दीरे दीरे फिराइए करने का जाने का कर लेंगी और छाना करलानीका नहीं मैं अधैस में फिराइए कऱो में तो में कर देखे हो गया क्यूंक कि मैं पेला रेडियेद इसलिए दोन देखे गया मैं दोनों निकल दे तो घूर्व डघ बहु दार के लाग्य देखे हो गाई में इसलिए आप लोग वीसमें के बाद की अमत्य παर अगर अप्लो के रेशिपी अच्छा लगा तो पिलीज लाइक किजेगा शेर किजेगा आप मुझे सपोट किजेगा फिर मिलेंगे नहीं वीडियो का साथो के बबाई